यह सिंक्यांग में स्थित टकलामकान रेगस्तान में 11 किलोमीटर से ज्यादा गहरा गढ़ा खोद रहा है। चीन की सरकारी समचार एजनसी शिन हुआ की एक रिपोर्ट के मताबिक यह गहरा गढ़ा धर्ती की प्राचीन तम क्रेटासियस दौर की तहों तक पहुचेगा। क्रेटासियस एक भूगर भी एक काल माना जाता है जो 145 से 66 मिलियन वर्ष के बीच की बात है। इस काम के 457 दिन में पूरे होने की उमीद है। यहां काम करने वाले ऑपरेटर्स दिन रात भारी मशीनरी के साथ काम में लगे रहेंगे। इस योजना को चीन में खुदाई की सबसे बड़ी योजना बताये जा रहा है। इससे पहले चीन में इस तरह के सबसे गहरे कुएं की गहराई 10,000 मीटर दर्ज की गई थी। हाला कि चीन के ओर से खुदा जाने वाला यह गढधा इंसानों का बनाया गया सबसे गहरा गढधा नहीं होगा। यह रिकॉर्ड रूस के खुदे गए कोला ड्रिलिंग कुएं के पास है जिसकी खुदाई लगभग दो दशकों तक जारी रहने के बाद साल 1989 में 12,262 मीटर यानी 12 किलो मीटर से ज्यादा पहुँच गई थी। इसके बाद इस काम को रोग दिया गया। मगर सवाल यह है कि चीन इतना गहरा गड़ा क्यों खोद रहा है जिसकी गहराई दुनिया की सबसे उची चोटी यानी माउंट एवरिस्ट की कुल उचाई से भी ज्यादा है। इस योजना का नेदरित्व सरकारी संरक्षन में चलने वाली पेट्रो केमिकल कॉर्पोरेशन सीनों पैक कर रही है। चीन के राश्पती शी जिनपिंग ने लगभग दो साल पहले देश के वैग्यानिकों पर जोड़ दिया था कि वह जमीन की गहराईयों में मौझूद संसाधनों की तलाश के काम में आगे बढ़ें। और अब इस योजना का काम शुरू किया गया है। चीन में तेल और गयस की खोज पर काम करने वाली देश की सबसे बड़ी कमपनी चाइना नैशनल पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन के प्रतिनी थी लिउ जिया गांग ने बताया है कि इस कुएं की खुदाई के दो मकसद हैं। वैग्यानिक शोध और तेल वा गयस की तलाश। ध्यान रहे कि चाइना नैशनल पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन ना केवल चीन की सबसे बड़ी कमपनी है बलकि यह दुनिया की तेल और गयस की बड़ी कमपनियों में से एक है। चाइना नैशनल पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन ने इस बात का इशारा भी किया है कि इस योज या 5 किलोमीटर की गहराई से नीचे समुद्री शेत्रों में स्थित होते हैं टकलामकान रेगिस्तान के बारे में कहा जा रहा है कि यह ऐसा शेत्र हो सकता है जहां तेल और प्राकरतिक गैस के बड़े भंडार मौझूद हो लेकिन इस रेगिस्तान को काम करने के लिहाद से मुश्किल इलाका समझा जाता है जहां सर्दियों में टापमान माइनस 20 डिगरी सेलसेस तक गिर जाता है जब कि गर्मियों में यह टापमान 40 डिगरी तक पहुँच जाता है